तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रीजनिंग के सेक्शन में कोडिंग डिकोडिंग, और ये कोडिंग डिकोडिंग एक नए पैटर्न पर बेस्ड है, जहाँ पर हमने जितनी पहले वीडियोस अपलोड की हैं उनसे हटकर और क्या पैटर्न हो सकता है कोडिंग डिकोडिंग में, तो वो आपको इसमें सिखाया जाएगा। दोस्तों ये वीडियो को पूरा देखिएगा और अंत तक देखने के बाद आपको समझ आएगा कि इस पैटर्न पर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और अगर आपको पैटर्न समझ आ गया तो आप पाँच क्वेश्चन केवल 10 से 20 सेकंड में इजीली कर पाएँगे। लेकिन ज़रूरत है पैटर्न को समझने की और कैसे कोडिंग की गई है उसको समझने की। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें और अंत में अपने कमेंट हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए यहाँ पर लिखा है, in a certain code language party set this might is coded as B hash six H at the rate five G at the rate five और G hash six. Bill has been pass को कोड किया गया है O at the rate five H hash four M at the rate five और H at the rate seven. More and six girl को कोड इस तरह किया गया है। तो हमारी पहली जो प्रीवियस वीडियो, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को देख लें ताकि आपको उसमें पता लगे कि हैश और एट द रेट के कॉन्सेप्ट को हमने कैसे कैलकुलेट किया था। एक बार फिर से इसमें आपको बता देते हैं कि देखिए आपको वो लाइन ढूंढनी है जिसमें कम हैश हो और ज्यादा एट द रेट हो। जैसे आप सेकंड लाइन देख रहे हैं तो यहाँ पर केवल एक ही हैश है और बाकी सारे एट द रेट है, यानी कि तीन चीजें वर्ड होंगे जो कॉमन होंगे और चौथा जो ऑड वन आउट होगा वो हमें पहचानना है। तो देखिए बिल, बिल में कितने लेटर्स हैं? चार, बी आई डबल एल, चार लेटर हैं। बीन में चार लेटर हैं, पास्ड में छह लेटर हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पांच और छह, यानी कि छह चार चार। तो यहां पर मैं लिख देता हूं छह चार और चार। देखिए आप ये तीनों संख्याएं जो है क्या है, इवन नंबर हैं, तो यानी कि, और ये क्या है, तीन, ऑड नंबर है। तो हमें क्या समझ आया कि जो हैश है उसका मतलब है ऑड नंबर लेटर और एट द रेट का मतलब है इवन नंबर। तो मैं यहां पे लिख लेता हूं हैश का मतलब ऑड नंबर और एट द रेट का मतलब इवन नंबर। ये हमारा यहां तक कोड जो है वो हमने क्रैक किया। अब देखिए कोडिंग जो हुई है वो तीन चीजों, तीन तरह की, तीन जो है पैटर्न पर कोड किया गया है। सेंटर में क्या रहेगा आपका, सिंबल रहेगा। देखिए सारे में देखिए सेंटर में सिंबल है, तो यहां पर तो आएगा आपका सिंबल। अब हमें ये दो प्लेसेस, ये हमारा करेक्ट हो गया, हमने पता कर लिया hash odd at the rate even. अब हमें ये दो समझने हैं। देखिए नंबर को देखिए छः पाँच पाँच छः। अब हमने इसको समझ लिया कि hash at the rate four किसके लिए है, हैश के लिए, ठीक है, एक ही अकेला है। हैश को अब आप H at the rate hash जो एच तो जो हैज़ है उसके लिए एच हैश फोर कोड लिया गया, तो मैं इसको यहाँ लिखता हूँ। हैज़ का कोड क्या है? एच हैश फोर। अब आप देखिए कि फोर कैसे आ सकता है। एक सीधी सी बात दिख रही है हमें, लेटर कितने हैं? तीन, और तीन में अगर एक ऐड किया तो कितना आ गया? चार। ऐसे ही देखते हैं यहाँ पर चार लेटर हैं, एक ऐड करेंगे पाँच आएगा, पाँच लिखा है। छह लेटर हैं, एक ऐड करेंगे सात आएगा, सात है। ऐसे यहाँ पर चार है, चार में एक ऐड किया पाँच आ गया, दो बार पाँच लिखा है, दो चार हैं तो दो में, दोनों चार में एक एक ऐड करेंगे तो पाँच आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पर देख लीजिए, पार्टी कितने हैं? तीन दो पाँच, सेड चार, दिस चार, माइट पाँच। तो कोड में क्या क्या होना चाहिए? छः पाँच पाँच छः, छः पाँच पाँच छः, यानी कि हम जो लास्ट नंबर कैसे आया वो भी हमने क्रैक कर लिया है। मोर में भी चेक कर लेते हैं, चार तीन तीन चार, यानी कि एक एक ऐड करेंगे तो क्या आएगा? पाँच चार चार पाँच आना चाहिए, तो पाँच चार चार पाँच। ये तो हमारा पैटर्न ये भी क्रैक हो गया, यानी कि लास्ट में जो नंबर है, अब वो नंबर कैसे आ रहा है वो यहाँ पर लिख लेते हैं, यानी कि total letters plus one. Total letters में एक ऐड करेंगे तो यहाँ पर वो हमारा नंबर तैयार हो जाएगा। अब हमें देखना है, यानी कि ये भी हमारा हो गया, इसको भी टिक कर देते हैं। अब सबसे पहले अल्फाबेट कैसे आ रहा है वो हमें क्रैक करना है। दोबारा इस पे चलते हैं क्योंकि एक हमें पता है, बाकियों का नहीं पता है कि किसके लिए क्या कोड है। तो हैज़ का एच जो है हैश फोर है, हैश और फोर का तो पता लग गया। अब एच से एच कैसे आया होगा, देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, हैज़ का कोड है एच हैश फोर, ठीक है। ऐसा मान सकते हैं कि एच से एच आ गया, यानी कि पहला लेटर लिखा जा रहा है। बाकियों में चेक करते हैं, यहाँ पर पी है तो यहाँ पर किसी में पी होना चाहिए, लेकिन किसी में पी तो नहीं आ रहा है, यानी कि यानी कि पहला लेटर तो नहीं आ रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे हैज़ है तो एच आ गया, लेकिन यहाँ बी है तो इसमें कहीं बी नहीं है, यहाँ पी है तो इसमें कहीं पी नहीं है, ऐसे यहाँ बी है तो कहीं बी नहीं है, तो ये तो नहीं हो रहा होगा। कुछ और सोचते हैं। एच, अब इसकी मैंने आपको जो लास्ट वीडियो में, अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा तो देख लिया, मैंने आपको वहाँ पे एक ट्रिक बताई थी, इजोटी, ठीक है, इजोटी, इजोटी में ई का स्थान पांचवा रहता है, जे का दस, ओ का पंद्रह, टी का बीस और वाई का पच्चीस, ये भी मैंने आपको बताया था। और ये स्थान का होता है जब हम ए से जेड की तरफ को जाते हैं, जब हम जेड से ए की तरफ जाएंगे तो इनका स्थान बाईस, सत्रह, बारह, सात, दो। अब ये कैसे मैंने पता किया, ये लास्ट वीडियो में आप जाकर चेक कर लीजिए, जो जानते हैं उनके लिए अच्छी बात है, जो नहीं जानते वो लास्ट वीडियो मेरा ज़रूर चेक करें। अब उसके बाद हम देखते हैं इससे कोई रिलेशन हमें बन रहा है। एच, यहाँ पे हमने लिखा एच, एच का प्लेस क्या होगा, देखिए एच कहाँ पे आता है, जे अगर दसवें स्थान पर है तो एच कितने पे होगा, एच आई जे होता है, यानी कि एच आठवें स्थान पर होगा, आठवां स्थान लिख देते हैं। अब आठवें का ऑपोजिट क्या होगा, आठवें का ऑपोजिट निकालेंगे तो आएगा उन्नीस। जैसे हमने निकाला कि पाँचवें का ऑपोजिट है बाईस, दसवें का है सत्रह, पंद्रह का है बारह, बीस का है सात, पच्चीस का है दो, तो ऐसे ही आठ का ऑपोजिट स्थान होगा उन्नीस। और उन्नीसवें स्थान पर कौन सा अल्फ़ाबेट है? अगर टी बीसवें पे है तो एस होगा जो वो उन्नीसवें स्थान पर होगा, यानी कि यहाँ पर एस आना चाहिए लेकिन एस भी नहीं है, यानी कि ऑपोजिट की जो बात है वो भी कहीं देखने को हमें नहीं मिल रही है इसमें, ठीक है। ऐसे ही एस का चेक करते हैं, एस के लिए चेक करते हैं। एस का स्थान क्या होगा? उन्नीसवां। उन्नीसवां का ऑपोजिट होगा आठवां। आठवें पे होता है एच, यानी कि ये मान सकते हैं कि लास्ट वाले लेटर का जो नंबर है उसका ऑपोजिट स्थान पे जो नंबर आएगा वो हमें चेक करना है, वो आ सकता है। कंफर्म के लिए किसी और को देख लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पर देखा पास्ट, देखिए पास्ट का मतलब seven, H at the rate seven है क्योंकि ये छः है, छः में एक जोड़े सात। अब हम इसको पास्ट के लिए क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं। Past H at the rate seven, हमने यहाँ क्या किया था, लास्ट लेटर का नंबर उसका रिवर्स करके चेक किया वहां पर कौन है। यहाँ पर डी है, डी का नंबर क्या होगा चार, इसका ऑपोजिट क्या होगा ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड पे कौन है, अगर बीसवें पे टी है तो तेईसवें पे कौन होगा, वी होगा, सॉरी डब्ल्यू होगा, ठीक है, बीस इक्कीस बाईस तेईस यू वी डब्ल्यू, लेकिन यहाँ पर तो एच आ रहा है यानी कि डब्ल्यू भी नहीं है। अब देखिए इन दोनों को अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें भी एच है, इसमें भी एच है, ठीक है, और इसमें भी कहीं ना कहीं एच कोड हुआ है। यहाँ पर एच कैसे कोड हुआ है, एस से एच कोड हो रहा है, इसमें भी एस है, यानी कि और एस अगर आप सारे वर्ड को अल्फाबेटिकली अरेंज करें, सारे जो लेटर हैं इनको अल्फाबेटिकली अरेंज करें, जैसे सबसे पहले कौन सा वर्ड लेटर आता है ए, उसके बाद डी, उसके बाद ई, उसके बाद पी, उसके बाद एस और एस। अगर आपने इसको ऐसे अरेंज किया तो लास्ट में एस आ गया और एस से एच बन रहा था, हमने यहाँ पे एस से एच बनाया था, ठीक है। यानी कि हम ऐसा कह सकते हैं कि वर्ड के अंदर जो लेटर सबसे लास्ट में आता है अल्फाबेट्स में, उसका नंबर का रिवर्स जो होगा वो यहां पर आ जाएगा। इस वाले कॉन्सेप्ट को चेक कर लेते हैं। देखिए अब हमारे पास क्या है, यहाँ पर एच आ गया, अब यहाँ पर O at the rate five है और एम एट द रेट हमारे पास फाइव है, दोनों हमारे पास O at the rate five और M at the rate five है। हम चेक कर लेते हैं बिल को, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं लिख रहा हूँ बिल। अब बिल को अल्फाबेटिकली अरेंज करें, सबसे पहले बी आएगा, फिर आई आएगा, एल आएगा, एल आएगा, ऑलरेडी अल्फाबेटिकली अरेंज है। लास्ट में है एल, एल का स्थान क्या होगा, देखिए जे का स्थान है दस और एल का क्या होगा बारह, जे के एल, एल का स्थान कितना हो गया बारह, इसके ऑपोजिट क्या होगा पंद्रह, और पंद्रहवें स्थान पर कौन है, यहां देखिए पंद्रहवें स्थान पर है ओ, तो क्या आएगा? ओ। इसमें कितने हैं? चार हैं। चार मतलब इवन एट द रेट आएगा। और कुल कितने हैं? एक दो तीन चार, चार में एक जोड़ेंगे पाँच, O at the rate five बन रहा है बिल्कुल। यानी कि हमें क्या करना है, ये ही कोडिंग का एक जो नया मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, ये पैटर्न है। तो यहाँ नया पैटर्न क्या है कि यहाँ पर हमें पहला लेटर कैसे मिलता है, जब हम वर्ड के अंदर के लेटर्स को अरेंज करते हैं और जो लास्ट में लेटर आता है उसका नंबर ढूंढते हैं, उसका रिवर्स फाइंड करते हैं और उस रिवर्स जो नंबर आता है उस पर जो अल्फ़ाबेट है उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। एग्जाम्पल के लिए एक और चेक करवा देता हूँ आप लोगों को। जैसे बिल का हमें पता लग गया O at the rate five है, तो बीन का क्या होना चाहिए था, M at the rate five. अब हम बीन चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए बीन, बीन में इसको अरेंज कीजिए। सबसे पहले बी ऑलरेडी अरेंज है, देखिए ई ई एन, तो एन का नंबर क्या है लास्ट में, एन का नंबर देखिए, अब एन निकाल लीजिए, एम एन ओ, अगर ओ पंद्रह है तो एन कितना होगा चौदह, रिवर्स क्या आएगा इसका तेरह, और तेरहवें नंबर पे कौन होता है एम, बिल्कुल इजी है, एम आ गया। चार है, चार का मतलब इवन, इवन के लिए एट द रेट, और चार ही है, चार में एक जोड़ेंगे पाँच, एम एट द रेट पाँच आ गया। तो ये हमारी थी कोडिंग। तो ये भी हमने क्रैक कर लिया। यहाँ पर क्या आएगा कि टोटल, या ऐसे कह सकते हैं arranging letters and reverse, reverse, reverse of last letter, ठीक है। लास्ट लेटर का अरेंज करेंगे सभी लेटर को और लास्ट लेटर का रिवर्स करके वो नंबर जो आएगा वो यहाँ पर लिखेंगे। तो ये थी हमारी कोडिंग। अब हम इसके बेस पे क्वेश्चन देखते हैं। तो पहले क्वेश्चन में पूछा गया सपोर्टेड का कोड क्या होगा, तो मैं सबसे पहले लिख लूंगा इसको सपोर्टेड, तीन उसमें कोडिंग होगी। सेंटर में क्या आएगा, ऑड और इवन, कितने हैं तीन, तीन छः और तीन नौ। नौ का मतलब जो है वो ऑड है और ऑड के लिए हमारे पास था हैश, ठीक है। उसके बाद बताया था टोटल जितने हैं नौ हैं, तो उसमें एक जोड़ेंगे तो लास्ट में आ जाएगा, नौ में एक ऐड किया दस। अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर क्या था, जब हम अरेंज करेंगे तो अरेंज कर लीजिए इसको। सबसे पहले आएगा डी, फिर आएगा ई, ठीक है, ए बी सी डी। उसके बाद आपके पास आएगा E F G H I J K L M N O, तो यहाँ पर ओ भी है, पी दो बार पी है, आर एस टी और यू. देखिए तीन तीन छः तीन नौ, तीन तीन छः और तीन नौ, हमने इसको अरेंज कर लिया। अब लास्ट लेटर का नंबर देखना है हमें, तो वैसे ही इजॉट टी, अब टी के बाद यू आता है, एस टी यू। टी अगर बीस है तो यू क्या होगा, इक्कीस। इसका रिवर्स क्या होगा, छः। और छठे स्थान पर कौन रहता है, अगर पांचवें पर ई है तो छठे स्थान पर जो है, पांचवें पर ई है तो छठे स्थान पर क्या होगा, ई पांचवें पे है तो छठे स्थान पर एफ होगा। तो हमारा कोड क्या बनेगा, एफ हैश टेन। ठीक है, ऑप्शन चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर जी एच, जी हैश टेन है, एच हैश टेन है, जी हैश वन है, जी हैश इलेवन है, नन ऑफ दीज है। तो हमारा आंसर क्या होगा, नन ऑफ दीज. दोस्तों एग्जामिनर कई बार क्या करता है, आपने कोडिंग सॉल्व की और पहला क्वेश्चन आपको ऐसा दे देगा नन ऑफ दीज. अब आपके दिमाग में सबसे पहला क्या आएगा, अरे यार मेरी तो कोडिंग गलत बन गई। लेकिन आपको वहां पे नर्वस नहीं होना है, नन ऑफ दीज ऑप्शन है तो वो भी सही हो सकता है, क्योंकि वो आपको कंफ्यूज करना चाहता है, आपका टाइम वेस्ट करवाएगा ताकि आप दोबारा से कोडिंग चेक करने लगें कि कहीं मेरी कोडिंग में कोई गड़बड़ी तो नहीं है, मेरा तो पहला ही आंसर नहीं आया और पहला आंसर नन ऑफ दीज हो। हम ऐसा सोचते नहीं है कि पहला आंसर नन ऑफ दीज निकलेगा, इसलिए हम कोडिंग चेक करने लग जाते हैं जिसमें हमारा टाइम वेस्ट होता है। आपको अपनी कोडिंग पर, अपने जो आपने कोडिंग क्रैक की है उस पर कॉन्फिडेंस रखना है और अगर नन ऑफ दीज ऑप्शन है तो उसको भी टिक करना है। तो ये हमारा पहला आंसर था। सेकंड आंसर देखते हैं, what is code for asking. तो लिखूंगा आस्किंग, ठीक है, तीन तीन छः इवन है, इवन के लिए क्या होगा, एट द रेट छः है, एक ऐड करेंगे सात, ठीक है। उसके बाद अरेंज करेंगे, सबसे पहले ए आएगा, उसके बाद A B C D E F G H I J K L M N और लास्ट में एस, ठीक है। अब लास्ट में एस है, एस की पोजीशन क्या है, देखिए अगर टी की बीसवीं है तो एस की उन्नीस होगी, रिवर्स क्या होगा आठ, और आठवें स्थान पर अगर दसवें स्थान पर जे है तो आठवें स्थान पर कौन होगा, देखिए आप अल्फाबेट देख लीजिए, E F G H I यानी कि एच आई जे, अगर जे दसवें स्थान पर है तो एच होगा आठवें स्थान पर, यानी कि यहां पर आएगा एच और आपका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी सही आंसर। अब देखिए पहला नन ऑफ दी आंसर, लेकिन अब आपके आंसर जो है निकलने शुरू हो जाएंगे, तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है कोडिंग पे दोबारा जाकर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहां पूछा है what is code for select, लिखेंगे सेलेक्ट, कोडिंग होगी। अब तो आपको समझने भी समझ आने लग गया होगा। तीन और तीन छः, इवन है, एट द रेट छः में एक जोड़ा सात, इसको अरेंज कर लीजिए, क्या आएगा, सबसे पहले सी, फिर ई, फिर ई, उसके बाद L S T, last में टी है, टी का प्लेस क्या होता है? बीस, रिवर्स पे सातवां, और सातवां किसका है? अगर पांचवां ई का है तो सातवां किसका होगा? जी का। तो ऑप्शन होगा आपका जी एट द रेट सेवन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा आपका राइट आंसर। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कैसे इजीली हम लोग दो दो तीन तीन सेकंड में इसको क्रैक कर रहे हैं, कैसे इसको सॉल्व कर रहे हैं। आप भी इसी प्रकार कर पाएंगे, लेकिन वीडियो के अंदर समझाए गए कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझिएगा, नहीं समझ आए तो वीडियो को रिपीट करके देखिएगा ताकि आप कोडिंग समझ सकें। और हमारे चैनल को Subscribe करें और सभी वीडियोस को देखें ताकि हम सारे कॉन्सेप्ट आप तक पहुंचा सकें और आपको समझा सकें। ये है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा है सर्टेन का कोड, सर्टेन, ठीक है, एक दो तीन, कितने हैं? तीन, तीन छः और एक सात, ऑड है तो हैश, सात में एक ऐड करेंगे आठ, लास्ट में क्या आएगा अरेंज कर लीजिए A C E I N R और टी, ठीक है, टी लास्ट में आया है, टी का प्लेस ट्वेंटी, ऑपोजिट पे सातवां, अगर ई पांचवा है तो सात पे कौन होगा? जी, यानी कि यहाँ पे आएगा G, G hash eight, option number D होगा हमारा सही आंसर। तो दोस्तों ये था आज का एक नया पैटर्न, नया कॉन्सेप्ट कोडिंग डिकोडिंग का। आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के सारे अपडेट आप तक पहुंच सकें और आप नए से नए कॉन्सेप्ट हमारे थ्रू सीख सकें। दोस्तों मिलते हैं एक नए कॉन्सेप्ट के साथ नई वीडियो में। Thank you so much.